कैसे बोले कि बन जाए बिगड़ी बात। राष्ट्रसंत पूज्य श्री चंद्रप्रभ जी की दिव्य वाणी।
बोलने की कला। जब भी किसी से बोले सबसे पहले अपनी मुख मुद्रा ठीक करें। जब भी किसी से बोले तो पहले अपनी मुख मुद्रा ठीक करें। ये जो शमशानिया चेहरा जो हम लोग बना लेते हैं लटका हुआ, मुर्दे में और अपने चेहरे में फर्क करके इतनी तो प्रेरणा ले लीजिएगा कि मैं अभी तक मुर्दा नहीं हूं। मुर्दा जो मुस्कुरा नहीं सकता, मुर्दा जो अपने चेहरे को गुलाब के फूल की तरह खिला नहीं सकता। अगर आप बोलने की कला सीखना चाहते हैं तो पहला काम होगा अपने चेहरे की पोजीशन को पॉजिटिव बनाइए, मुस्कान से भरिए। ध्यान रखिए, शब्द का प्रभाव 20% पड़ता है, शब्द का प्रभाव 20% पड़ता है, आपके चेहरे के हाव भाव का प्रभाव और 20% पड़ता है, अगला 20% प्रभाव आपके हाथों की पोजीशन का पड़ता है और अंतिम 20% का प्रभाव आपके मन के सद्भावों का पड़ता है। सबके 20-20% अपने अपने प्रभाव हुआ करते हैं। इसलिए सबसे पहले मुंह से मैं आपके मुंह की दुकान खोलूं और ये बताऊं कि आपके मुंह की दुकान में हीरे भरे हैं कि कोयले भरे हैं, उससे पहले अपने चेहरे की पोजीशन क्या कीजिए, क्या कर लो, क्या कर लो, जोर से बोलो तो मुस्कान ले आओ। बिल्कुल ठीक कहा आपने। पहले चेहरे की पोजीशन, चेहरे की पोजीशन करने के कौन-कौन से भाव हो सकते हैं। अब उनमें सबसे ज्यादा अच्छा भाव कौन सा हो सकता है, खुद ही सोच लिए। एक तो होता है <laughs> रोने वाला, दूसरा होता है <laughs> बहुत तेज हंसने वाला। रोने वाला भी नेगेटिव, हंसने वाला भी नेगेटिव, पर मुस्कुराने वाला पॉजिटिव। मुस्कुराने वाला बी पॉजिटिव। अगर चंद्र प्रभु और ललित प्रभु से कोई भी जिंदगी का पाठ सीखे तो हमेशा एक ही पाठ सीखो, जियो नो नेगेटिव बी पॉजिटिव। एक ही पाठ, उनके सारे संदेशों और पैगामों का एक ही सार संदेश, नो नेगेटिव बी पॉजिटिव। चेहरा भी हो हमारा बी पॉजिटिव, मुस्कुराता हुआ। ध्यान रखो, जेब में भले ही न हो मोबाइल, पर चेहरे पर जरूर रखिए स्माइल।
जेब में भले ही ना हो मोबाइल, पर चेहरे पर जरूर रखिए स्माइल। अरे फोटोग्राफर फोटो खींचता है, उसका एक ही काम होता है, वो क्लिक बाद में करता है, उससे पहले आपके चेहरे की पोजीशन को ठीक करता है, क्योंकि उसको पता है कि अगर उसने ऐसे ही क्लिक मार दिया, ऐसे ही क्लिक मार दिया तो वो आपका फोटो ले जाने वाला नहीं है। वो कहेगा मैंने मेरा फोटो खिंचवाया था, किसी गधे का नहीं। वो कहेगा कि मैंने मेरा फोटो खिंचवाएगा, गधे का नहीं। उसको पता है, इसलिए वो पहले अपने गधे पने को ठीक करवाना चाहता है। और वो कहता है स्माइल प्लीज। क्या कहता है वो भाई साहब फोटो खींचने से पहले क्या कहते हैं? स्माइल प्लीज। थोड़ा बोलो तो जोर से खड़े होकर के, स्माइल प्लीज। हर व्यक्ति अपनी मुख मुद्रा को ठीक करे, और मुख मुद्रा को ठीक करने का पहला तरीका है हमेशा अपने चेहरे को मुस्कुराहट से भरा हुआ रखो। अरे मैं तो कहूंगा सुबह जब आंख खुले ना, बोलने की बात तो छोड़ो, सुबह जैसे ही आंख खुले ना, ईश्वर को भी बाद में याद कीजिएगा, मम्मी पापा को धोख लगाने के लिए भी बाद में जाइएगा, भाई भाई गले भी बाद में लगिएगा, उससे पहले सुबह उठते ही आधा मिनट तक तबीयत से मुस्कुराइएगा, क्योंकि मुस्कुराते ही हमारे मन की स्थिति पॉजिटिव बन जाती है, चेहरा गुलाब के फूल की तरह खिल जाता है। चलिए एक काम करते हैं अपन, चलो, अ, दस सेकंड तक मुस्कुराते हैं। कौन देखिए कितनी देर तक मुस्कुरा सकता है, देखते हैं। <laughs> सुबह उठे हैं अभी आप, अभी आप सुबह उठे और उठते ही दस सेकंड तक, पंद्रह सेकंड तक, आधा मिनट तक मुस्कुराते चले जाओ और अपने मन और चेहरे की स्थिति को पॉजिटिव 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 बनाते जाओ। अगर नहीं मुस्कुराए ना तो भगवान को भी याद करोगे ना तो यूं याद करोगे, नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं। पर अगर उठते ही आप मुस्कुरा लिए, मुस्कुराते ही आपके भीतर जैसे गुब्बारे में हवा भरते ही गुब्बारा फूल जाता है, ऐसे आपने मुस्कुरा दिया तो मुस्कुराते ही आपका चेहरा गुलाब के फूल की तरह खिल गया, आपकी सुस्ती दूर हो गई, आपकी सुस्ती दूर हो गई, अपने आप में ही आप अप्रमत्त हो गए। और तब आप जो नवकार मंत्र बोलेंगे ना, तब प्रसन्न चित्त से बोला गया नवकार मंत्र, दुखी मन से बोला गया नवकार मंत्र भी आदमी को दुखों से पार नहीं लगाता, पर सुखी मन से बोला गया नवकार मंत्र आदमी को सिद्धत्व की शिला तक ले जाया करता है। सुखी मन से, प्रसन्न मन से बोला गया, प्रसन्न मन से बोला गया नवकार मंत्र, गायत्री मंत्र अथवा नमाज की अदायगी आपको ऊंचाई देगी। मुख मुद्रा ठीक करो, दुकान खोलो ना, शटर बाद में ऊपर कीजिएगा, पहले दुकान के बाहर खड़े होकर
अपना शटर ठीक कर लीजिए।
अपना जो शटर है ना उसको पहले ठीक कर लीजिएगा। दुकान का शटर बाद में खोलिएगा, पहले अपने शटर को पॉजिटिव बना लीजिएगा। एक दुकान पर ग्राहक ज्यादा आते हैं, एक पर कम आते हैं, क्यों?
क्योंकि वो दुकानदार का शटर ठीक है, इसलिए उसके यहाँ पर दोबारा जाने की इच्छा होती है। भाई लोगों, पहले अपनी मुख मुद्रा ठीक कीजिए और मुख मुद्रा ठीक करते हुए स्माइल प्लीज, चेहरे पर मुस्कान लाइए।